Welcome to my channel Shikha's kitchen channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हर कोई चाहता है कि वो खूबसूरत दिखे, लंबे समय तक जवां बना रहे, साथ ही साथ उनकी सेहत भी अच्छी हो। आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर कर रही हूँ दोस्तों, जो आपके सेहत के लिए और साथ ही साथ आपकी खूबसूरती के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। कुछ दिन इसे लेंगे ना, आपके चेहरे पर चमक आएगी, स्किन में ग्लो आएगा, साथ ही साथ आपके बाल भी खूबसूरत होंगे। तो सेहत को अच्छी रखने वाले, स्वास्थ्य को बनाकर रखने वाली इस रेमेडी में दोस्तों आपको कुछ ऐसे अनाज लेना है जो कि आपके शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। शारीरिक कमज़ोरी को भी दूर करेंगे, साथ ही साथ शरीर में ताकत आएगी, खून की कमी दूर होगी, जोड़ों के दर्द से राहत मिलेगी। तो इस रेमेडी के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैं जो चीज़ ले रही हूँ वो है मूंग। साबुत मूंग लेना है आपको, मूंग की दाल नहीं लेना है दोस्तों। छिलके वाला ये जो मूंग होता है दोस्तों, एक मुट्ठी मूंग अगर आप रोज खाते हैं पानी में भिगाकर, रात भर पानी में भिगाएंगे ना, सुबह यह पानी में अच्छी तरह से फूल जाएगा। उसके बाद एक मुट्ठी आप मूंग का सेवन जरूर करें। पोषक तत्वों का भंडार है, ढेर सारे विटामिन और मिनरल होते हैं। हमारे शरीर की जो कमजोरी है, खून की कमी दूर होती है, आंखों की रोशनी बढ़ती है। इसके साथ ही साथ मूंग का सेवन हमें कई बीमारियों से बचाता है। अगली चीज़ दोस्तों, चना लिया है। हमारे पुराने समय में जो बुजुर्ग लोग क्या करते थे दोस्तों, इसी तरह से तो वे लंबे समय तक स्वस्थ रहते थे क्योंकि वे अपने खाने पीने का ध्यान रखते थे, हेल्दी चीज़ें लेते थे और हेल्दी तरीके से लेते थे। जब हम अनाजों को पानी में भिगा देते हैं तो उनके पोषक तत्वों की मात्रा में और भी ज़्यादा बढ़ोतरी हो जाती है। इसलिए आज मैं बताऊंगी, पांच ऐसे अनाज बताऊंगी दोस्तों जिसे आप पानी में भिगा कर खाएंगे ना दोस्तों, तो आप देखेंगे पुराने से पुराना गठिया, जोड़ों का दर्द, आपको उससे राहत मिलेगी। हड्डियों में सूजन है, नसों में कमजोरी है, वो सारी तकलीफें दूर होगी। अगली चीज़ मैंने यहाँ लिया है बादाम। तीन से चार पानी में भीगे बादाम हमें ज़रूर खाना चाहिए। सूखे बादाम अगर खाएंगे ना दोस्तों तो उतना आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा जितना पानी में भीगा हुआ बादाम फ़ायदा करता है। साथ ही साथ अगली चीज़ आपको लेना है यहाँ पर किशमिश। किशमिश के बारे में भी आप सबको पता है दोस्तों, आयरन का भंडार है, इतना ज़्यादा इसमें आयरन होता है, खून की कमी को दूर करती है, एनीमिया से हमें बचाती है किशमिश। किशमिश को रात भर पानी में भिगाएं और सुबह उठकर आपको किशमिश के पानी को फेंकना नहीं है, आपको उस पानी को भी पीना है, क्योंकि उस पानी में जिसमें किशमिश डूबी हुई थी दोस्तों, उसमें किशमिश के करीब करीब सारे पोषक तत्व आ जाते हैं। इसलिए पानी को ना फेंकें, पानी को भी सुबह लें, खाली पेट लें और किशमिश को चबा चबा कर खाएं। एक मुट्ठी, एक मुट्ठी में आएंगी 10 से 12 किशमिश, जरूर लें दोस्तों, गुणों का भंडार है। अगली चीज़ जो मैं यहाँ पर ले रही हूँ, जिस अनाज को जिसे पानी में भिगाना, वो है मूंगफली।
ग्राउंड नट, मूंगफली बहुत सस्ती आती है, हम सब आसानी से ले सकते हैं। और मूंगफली का सेवन करेंगे ना, आपके शरीर में भरपूर मात्रा में आयरन मिलेगा आपको, आपको कैल्शियम मिलेगा, जिंक मिलेगा, vitamin B six, vitamin E होता है। तभी तो मूंगफली अगर हम खाते हैं मूंगफली तो हमारे स्किन में बहुत अच्छा निखार आता है, क्योंकि विटामिन ई होता है, भरपूर मात्रा में इसमें फाइबर होता है और इसके सेवन से कॉन्स्टिपेशन की समस्या भी दूर होगी। ये पांच अनाज ऐसे हैं जिसे पानी में भिगाकर खाएंगे ना, हमारी सेहत अच्छी रहेगी, हमारा पेट अच्छा रहेगा, हमारा डाइजेशन अच्छा रहेगा। और जब ज़्यादातर दोस्तों, ज़्यादातर बीमारियां हमारे पेट से जुड़ी रहती हैं, जब हमारा पाचन अच्छा होता है तो बहुत सी बीमारियों से हम बच सकते हैं। तो खड़ा मूंग लिया है, साबुत मूंग लिया है, चना लिया है। चने के बारे में तो आप सबको पता है, पानी में भिगा हुआ चना दोस्तों जो डायबिटिक पेशेंट है उन्हें तो ज़रूर खाना चाहिए नाश्ते में, एक मुट्ठी, ज़्यादा नहीं। आप मुट्ठी नहीं समझ पा रहे हैं तो दो चम्मच, टू टेबल स्पून आप भीगे हुए अनाज को खाएं, इससे ज़्यादा नहीं खाना है। खूब अच्छी तरह से चबा चबा कर खाना है। जितना अच्छा आप लोग चबाएंगे ना दोस्तों, उतनी ज़्यादा लार सलाइवा हमारे शरीर के अंदर जाएगी और हमें उसका फ़ायदा मिलेगा। तो दो चम्मच से ज़्यादा नहीं खाना है। साथ ही साथ दोस्तों, भीगे हुए चने खाने से वज़न कंट्रोल में रहता है, हमारी आँखों की रोशनी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और हमारी खूबसूरती के लिए भीगे अनाज बहुत फ़ायदेमंद है। तो बादाम लिया है, मूंगफली ली है, किशमिश ली है, साबुत मूंग लिया है और चने लिए हैं, छिलका वाला चना। ये सारी चीज़ें ऐसी हैं दोस्तों जो कि आपके शरीर को मजबूत बनाएंगी और आपको खुद को अपने शरीर में फुर्ती और ताजगी महसूस होगी, लंबे समय तक आप जमा बने रहेंगे। तो अब मैं यहाँ पर क्या करूँगी दोस्तों, आप चाहें आप सोचेंगे अरे हम रोज़ रोज़ ये पांच अनाज कैसे भिगाएं। एक तरीका और भी आप ऐसा कर सकते हैं कि कोई भी एक अनाज को आप भिगा दें, दो दिन खाएं। जैसे कि मूंग लिया है मैंने, आप देख सकते हैं इतना मूंग है, ये कल तक अगर भीगेगा तो ये अपनी क्वांटिटी में डबल हो जाएगा, तो दो दिन के लिए भिगा लें। वैसे तो हमें सभी तरह के न्यूट्रिएंट्स हमारे शरीर को मिलना चाहिए, सभी अनाज थोड़ा थोड़ा सा खाएं, एक एक चम्मच एक साथ भी भिगा सकते हैं आप, परंतु किशमिश को कभी भी एक साथ ना भिगाएं, क्योंकि हमें यहाँ पर किशमिश के पानी को पीना है, किशमिश भी खाना है और पानी भी पीना है। बाकी अनाज को आप एक साथ भी भिगा सकते हैं, अलग-अलग भी भिगा सकते हैं, जो आपकी मर्जी है आप वैसा कर सकते हैं। बादाम को भी आप भिगा सकते हैं, बादाम का हमेशा छिलका उतार कर पिएं, बादाम जिस पानी में भिगा है उस पानी को हमें नहीं पीना है, बादाम का छिलका उतार कर लेना है। तो चना, मूंग, मूंगफली, बादाम एक साथ भिगा दें। किशमिश को आप अलग कटोरी में भिगाएं, क्योंकि किशमिश का पानी फेंकना नहीं है, इसके पानी में ही सबसे ज़्यादा पोषक तत्व रहते हैं दोस्तों। किशमिश के पानी में एंटीऑक्सीडेंट होता है और साथ ही साथ दोस्तों किशमिश जो होती है ये कॉन्स्टिपेशन को दूर करती है, हमारी आंखों की रोशनी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो इस तरह से यदि आप अनाजों का सेवन करेंगे ना दोस्तों, तो आप देखेंगे बहुत सी बीमारियों से, छोटी मोटी बीमारियाँ तो हमें छूने ही नहीं पाएंगी, इतना ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है। मैंने आपको ये जो अनाज दिखाए हैं दोस्तों, ये दो दिन के लायक है। आप देख सकते हैं इतनी मूंगफली नहीं, दस से बारह मूंगफली आपको खाना है पानी में भीगी हुई। तो एक एक कटोरी में मैं ये चीज़ें लेती जा रही हूँ। आप एक ही कटोरी में भी भिगा सकते हैं, परंतु यहाँ पर मैं अलग अलग कटोरी ले रही हूँ ताकि मैं आपको अच्छे से बता सकूँ इसके बारे में। चने लिए हैं। चना क्या करता है दोस्तों, चना जो वज़न कंट्रोल करना चाहते हैं ना, तो कम से कम दो चम्मच चना जरूर खाएं सुबह के समय। भरपूर मात्रा में चने में विटामिन, पोषक तत्व होते हैं, फाइबर होता है, जिससे खाने से लंबे समय तक हमारा पेट भरा रहता है, हमें भूख कम लगती है और वज़न को कंट्रोल करने में पानी में भिगा हुआ चना बहुत फ़ायदेमंद होता है दोस्तों। खून की कमी को दूर करता है, कैंसर के खतरे को कम करता है भीगा हुआ चना, हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करता है भीगा हुआ चना। तो कितने सारे फ़ायदे हैं दोस्तों इन अनाजों के, जिनके बारे में हम ऐसे ही खा लेते हैं। और बादाम के बारे में तो आप सबको पता है कि बादाम हमारे दिल, दिमाग, हमारे शरीर को मजबूत बनाता है। बादाम का सेवन हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है, हमारी मेमोरी को शार्प करता है। इसीलिए तो कहा जाता है बच्चों को भी तीन से चार बादाम ज़रूर दें। तो आप देख सकते हैं ये जो पांच अनाज हैं, पांच पानी में भीगे हुए अनाज हैं दोस्तों, ये आपके शरीर की कमज़ोरी को दूर करेंगे। जो आपको थकान लगती है, बेवजह ही बिना काम के ही आप थक जाते हैं, वो सारी परेशानी दूर होंगी। तो आप देख सकते हैं दूसरे दिन की शूटिंग है, मैंने रात भर भिगाया था। मूंगफली के दाने अच्छी तरह से पानी में भीग गए हैं, बादाम भी भीग गया है। अब बादाम का छिलका उतारें। बादाम का छिलका उतार के ही हमें खाना चाहिए, क्योंकि बादाम के छिलके में टैनिन नामक तत्व होता है जो कि बादाम को अच्छी तरह से डाइजेस्ट होने नहीं देता है। पानी में भीगे हुए बादाम खाना चाहिए। बादाम की जो गर्म तासीर है वो थोड़ी सी ठंडी हो जाती है, इसलिए इन अनाजों को पानी में भिगाकर खाएं। बस सभी का पानी आप अलग करेंगे। आपको यहाँ किशमिश के पानी को नहीं फेंकना है, किशमिश भी खाना है और पानी को भी पीना है, बाकी आप पानी को फेंक सकते हैं। तो ये जो अनाज है दोस्तों आपके शरीर में ताकत देंगे, आप पैंसठ की उम्र में पैंतीस के दिखाई देंगे। साथ ही आपकी खूबसूरती आप खुद देखेंगे, स्किन में इतनी अच्छी चमक आएगी, हेयर फॉल रुकेगा और आप पेट से जुड़ी हुई सारी बीमारियां दूर होंगी दोस्तों। इतना ये फ़ायदेमंद है। तो इस तरह से लेना, केवल दो चम्मच, दो चम्मच से ज़्यादा अनाज नहीं खाना। जो बच गया उसे फ्रीज में रखें ताकि नेक्स्ट डे आप इसे खा सकें। दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है, इन्फॉर्मेशन।